प्यारे Goenkans को मेरा प्यार भरा सलाम। बच्चों, आज का हमारा उन्वान है हमारी ग़िज़ा, जो आपकी दरसी किताब का सबक नंबर 10 है, जिसका सिनफ यानी जॉनरा है इंफॉर्मेटिव यानी मालूमाती। यानी ये सबक पढ़ के हमें बहुत सी मालूमात हासिल हो सकती है। बच्चों, कुछ अहम मालूमात को हम कलमबंद कर चुके हैं। बच्चों, ये मालूमात पढ़ने से पहले मैं आपसे सवाल पूछना चाहती हूँ कि जो भी हम ग़िज़ा खाते हैं, क्या आपको पता है वो हम कहाँ से हासिल करते हैं? तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ। कुछ ग़िज़ाएँ हम पेड़ पौधों से हासिल करते हैं और कुछ जानवरों से। बच्चों, पेड़ पौधों से हासिल होने वाली कुछ ग़िज़ाएँ कुछ इस तरह से है: गेहूँ, चावल, फल, सब्जियाँ वगैरह। ये सारी ग़िज़ाएँ हम कहाँ से हासिल करते हैं? पेड़ पौधों से। और दूध, अंडे, गोश्त, मछली वगैरह, ये ग़िज़ाएँ हम कहाँ से हासिल करते हैं? जानवरों से। बच्चों, जो भी ग़िज़ा हम खाते हैं, हर किस्म की ग़िज़ा में मुख्तलिफ अज्जा मौजूद होते हैं। पानी से खून बढ़ता है और आसानी से जिस्म में दौरा करता है। इसलिए बच्चों, हमें ज़्यादा से ज़्यादा पानी पीना चाहिए ताकि हमारा खून बढ़े और आसानी से जिस्म में दौरा करे। बच्चों, पानी पीने से भूख भी लगती है। पानी पीने से हमारा हाजिमा ठीक हो जाता है और भूख लगती है। बच्चों, जब हम ग़िज़ा खाएं तो हम ध्यान रखें हमारी ग़िज़ा ताज़ा हो और साफ़ हो, क्योंकि गली सड़ी ग़िज़ा और गंदा पानी पीने से मुख्तलिफ बीमारियां पैदा होती है। तो बच्चों, ये अहम मालूमात पढ़ के हमें क्या सबक मिला, इस सब का निचोड़ क्या है? निचोड़ ये है कि अगर हम गैर मुतवाज़िन ग़िज़ाएँ ज़्यादा खाएंगे तो हमारा जिस्म और दिमाग मुकम्मल तौर पर फ़आल नहीं हो सकेगा। हमें ऐसी मुतवाज़िन ग़िज़ा खानी चाहिए जिसमें विटामिन, मिनरल्स, प्रोटीन और कार्बोहाइड्रेट शामिल हो। मैं उम्मीद करती हूँ आपको अच्छे से समझ आया होगा। बाकी वस्सलाम।